हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे almox-cv 625 Tablet के बारे में। ये टैबलेट एक antibiotic है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से फाइट में आपकी हेल्प करता है। इसका यूज फेफड़ों के इन्फेक्शन, कान के infection, nasal sinus, urinary tract के इन्फेक्शन, skin के इन्फेक्शन और soft tissue के इन्फेक्शन के इलाज में किया जाता है। ध्यान दें कि ये मेडिसिन वायरल इन्फेक्शन जैसे कॉमन कोल्ड में काम नहीं करती है। आइए जानते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज में कैसे काम करती है। इस टैबलेट में दो मेडिसिन होती हैं, amoxicillin और क्लेविलानिक एसिड। ये दोनों मिलकर बैक्टीरिया को मारने का काम करते हैं। Amoxicillin बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है, जबकि क्लेविलानिक एसिड बैक्टीरिया में रेजिस्टेंट को कम करके amoxicillin के इफेक्टिवनेस को बढ़ाता है। ये medicine ear, sinus, throat, lungs, urinary tract, skin, दांत, जॉइंट और बोन्स जैसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन का इलाज करती है। ये मेडिसिन कुछ ही दिनों में आपको बेहतर फील कराने लगती है, लेकिन प्रेस्क्राइब कोर्स पूरा करना जरूरी है ताकि सभी बैक्टीरिया खत्म हो जाएं और ये बैक्टीरिया में रेजिस्टेंट ना बने। अब बात करते हैं इसे कैसे यूज करना चाहिए। इस टैबलेट को खाने के साथ लेना बेहतर होता है ताकि पेट अपसेट की प्रॉब्लम ना हो। इसे doctor के प्रेस्क्राइब शेड्यूल के अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए और कोशिश करें कि इसे एक ही टाइम पर लें ताकि डोज मिस ना हो और डोज आपके इलाज पर डिपेंड करेगा, लेकिन पूरा कोर्स खत्म करना जरूरी है। अगर आप मेडिसिन जल्दी बंद कर देते हैं तो कुछ बैक्टीरिया बच सकते हैं और इन्फेक्शन दोबारा हो सकता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। इस टैबलेट के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट में nausea, diarrhoea, vomiting, fungal infection, skin rashes और वेजाइनाइटिस इन्वॉल्व है। ये साइड इफेक्ट नॉर्मली हल्के होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परेशान करें तो इसके बारे में doctor से एडवाइस लें। अगर आपको किसी भी antibiotic से एलर्जी है या आपको किडनी या फिर लिवर के कोई प्रॉब्लम है तो doctor को जरूर बताएं। ये मेडिसिन प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान doctor के एडवाइस में सेफ मानी जाती है। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो ये 10 टैबलेट की एक स्ट्रिप आपको एक सौ सत्तर रुपये के आसपास में मिलेगी। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.